नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे आपके तत्सम और तद्भव पे, ठीक है। जो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है इन सभी पे हमें डिस्कस करना है, बहुत अच्छे तरीके से हर ऑप्शन को तोड़ना है, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं। पहला प्रश्न पूछ रहा है कि तत्सम शब्दों का मूल स्रोत क्या है। तो ये सभी को पता है कि तत्सम शब्दों का जो मूल स्रोत होता है वो आपका कौन सा होता है, संस्कृत होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका क्या होगा, राइट आंसर होगा। चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं और उसको देखते हैं हम लोग। दूसरा प्रश्न है कि किस क्रमांक का शब्द जो है तत्सम है। अब देखिए इसमें चार दिए गए हैं, सिंह, सावला, सिख, शुष्क। आपको बताना है कि कौन सा जो शब्द है वो आपका तत्सम है। तो ये बहुत आसान है। देखिए सिंह ये आपका तद्भव है, कौन सा है भाई, तद्भव है। सिंह जो है आपका क्या है, तद्भव है। सावला भी आपका तद्भव है, सिख भी आपका तद्भव है। लेकिन शुष्क की बात करते हैं तो शुष्क जो है आपका ये तत्सम है। क्या है, ये तत्सम है और यही पूछा था तो ऑप्शन नंबर आपका कौन सा होगा, डी होगा। लेकिन यहीं तक बात आकर नहीं अटकती है, बात ये भी होती है कि सर सिख है तो इस सिख का जो तत्सम होगा वो क्या होगा। तो देखिए इस सीख का जो तत्सम होगा वो आपका शिक्षा होगा। क्या होगा, इस सीख का जो तत्सम होगा वो आपका शिक्षा होगा। लेकिन शुष्क का जो तद्भव होगा, तत्सम तो था शुष्क, ठीक है, लेकिन अगर इसका तद्भव की बात करें तो इसका जो तद्भव होता है वो सूखा होता है। शुष्क मतलब आप जानते भी हैं क्या होता है, शुष्क मतलब क्या होता है भाई साहब, सूखा होता है, ठीक है। हाँ, तो शुष्क का मतलब सूखा होता है, इसलिए जो है आपका ये हो जाएगा शुष्क का सूखा तत्सम होगा, ठीक। और बात करें सीख का, आपको बता दिया शिक्षा होता है इसका तद्भव, इसका तत्सम जो होता है क्या होता है, शिक्षा होता है, ठीक। उसके बाद से सांवला, सांवला का बता दे तो आपका होता है श्यामलक। क्या होता है, श्यामलक। श्यामलक जो होता है वो आपका सांवला का क्या होता है, तत्सम होता है, ये तत्सम है, ठीक। सिंह का तत्सम पूछा जाए तो सिंह का तत्सम क्या होता है, तो सिंह का तत्सम जो होता है वो आपका श्रृंग होता है। कौन सा होता है भाई, श्रृंग होता है। तो इस तरह से आप चारों ऑप्शन को भी क्या कर लिए, अच्छे से जान लिए। तो चलिए आगे अब प्रश्न की बात करते हैं और अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा। तीसरा क्या कह रहा है इसमें, तो इसमें कह रहा है कि किस क्रमांक का शब्द तद्भव है, क्या बाज है, क्या बधिर है, क्या वत्स है, क्या वणिक है। यानी कि इसमें से आपको बताना है कि कौन सा जो है वो आपका तद्भव है, कौन सा है, तद्भव है। तो देखिए जब भी किसी के ऊपर चंद्रबिंदु लगा होता है तो ज़्यादातर क्या होता है, तद्भव ही होता है। तो अगर देखा जाए तो तद्भव कौन सा होगा सर, बाज होगा। क्या होगा, बाज होगा। लेकिन सर बाज तद्भव है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए ही आपका सही होगा। मैंने कहा कि बिल्कुल सही होगा, लेकिन सर इसका तत्सम बताइए क्या होगा। तो इसका अगर तत्सम की बात करते हैं, बाज का अगर तत्सम हम बात करें तो होता है बंध्या। क्या होता है भाई साहब, तो होता है बंध्या। क्या होता है, बंध्या। तो बंध्या कभी इसी तरह से लिखा जाता है, कभी कभी बंध्या आपका जो है इस तरह से भी लिखा जाता है, तो दोनों सही है, ठीक है ना। हाँ बहुत सही है। लेकिन सर बाधिर, बाधिर आपका तत्सम है और इस बाधिर का तत्सम जो तद्भव होगा वो कौन सा होगा, तो बाधिर का होता है बहरा। क्या होता है, इसका तद्भव बहरा होता है। वत्स, वत्स का मतलब क्या होता है सर, तो वत्स का मतलब होता है, अगर इसका तद्भव की बात करें ये तत्सम है, वत्स आपका तत्सम है, इसका तद्भव की बात करते हैं तो इसका तद्भव कौन सा होगा? तो इसका तद्भव होगा सर बच्चा। क्या होगा? बच्चा होगा। फिर बात करते हैं वणिक, तो वणिक का भाई साहब हमको पता नहीं है, ठीक है ना। हाँ, हमको पता नहीं है वणिक का, इसको रहने देते हैं। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की, और अगला प्रश्न आपके सामने चौथा ये रहा। क्या कह रहा है कि किस क्रम में तद्भव शब्द हैं। अब इसमें भी बताना है कि कौन सा क्रम ऐसा है जो तद्भव है, क्या अक्षर है, अनार्य है, अंगुष्ठ है या उबटन है। तो इसमें अगर आप देखेंगे तो जो हमारा उबटन है ये आपका तद्भव है। उबटन जो है ये क्या है आपका तद्भव है। अब इसका तत्सम क्या होता है सर? उबटन का जो तत्सम होता है वो होता है ऊर्ध्वतन। क्या होता है? अगर इसका तद्भव तत्सम की बात करें तो ऊर्ध्वतन होता है, ऊर्ध्वर्तन होता है। तो ऊर्ध्वर्तन जो होता है आपका इसका तत्सम होता है किसका? उबटन का, ऊर्ध्वतन, ठीक है ना। हाँ, ऊर्ध्वर्तन जो होता है उबटन का तत्सम होता है और उबटन जो है आपका तद्भव है, यानी कि इसके अकॉर्डिंग देखा जाए, प्रश्न के अकॉर्डिंग तद्भव पूछा है तो ये आपका डी होगा। लेकिन बात करते हैं यहाँ पे अक्षर, तो अक्षर क्या है? तत्सम है। अक्षर क्या है आपका? तो अक्षर तत्सम है और इसका तद्भव क्या होता है सर? तो इसका तद्भव होता है आखर। क्या होता है? आखर होता है। अनार्य तत्सम है तो अनार्य का तद्भव क्या होगा? तो अनार्य का जो तद्भव होगा वो होगा अनाड़ी। क्या होगा? अनाड़ी होगा, ठीक। उसके बाद से अंगुष्ठ का, तो अंगूठा आप जानते हैं, अंगुष्ठ का क्या हो जाएगा? तो अंगूठा हो जाएगा भाई साहब। क्या हो जाएगा? अंगूठा हो जाएगा, ठीक है, अंगूठा, तो इसका अंगूठा हो जाएगा, ठीक है ना। तो इसका तद्भव तत्सम आप जान गए चारों ऑप्शन के, ठीक है। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की, और अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा। पांचवा प्रश्न है कि कौन सा शब्द तत्सम है। इसमें आपको बताना है कि कौन सा शब्द जो है तत्सम है। क्या अग्र है? तो अग्र तो तत्सम है ही है, बिल्कुल सही है, ठीक है। आग, आग ये आपका कौन सा है? तो सर आग ये आपका तद्भव है, और जो अग्नि का तत्सम होता है, ठीक है। अग्नि जो है इसका तत्सम है और इसका तद्भव क्या है? आग है। आज, आज की बात करें तो ये भी आज जो है आपका तद्भव है और इसका तत्सम अध होता है। कौन सा होता है? इसका तत्सम जो होता है अध होता है। क्या होता है? अध होता है। तो इसका मतलब है कि सर हमारा कौन सा ऑप्शन सही है? ऑप्शन ए सही है। अग्र, अग्र का मतलब क्या होता है? अग्र का तद्भव बात करें तो आपका कौन सा होता है? आगे होता है, ठीक है। अग्र का बात करते हैं तो इसका क्या होगा आपका? आगे होगा। चलिए बात करें तो हमारा तो ऑप्शन अगर देखा जाए इसके अकॉर्डिंग तो ऑप्शन यही होगा, लेकिन एक और बचा हुआ है, इसको भी देख लेते हैं। आँख, आँख आप जानते हैं आँख क्या है? तो आँख आपको पता होगा भली बात कि जो आँख होता है वो आपका हमेशा तद्भव होता है। क्या होता है? तद्भव होता है, क्योंकि इस पर क्या लगा है? चंद्रबिंदु। और इसका तत्सम की बात करते हैं तो इसका तत्सम जो होता है वो आपका अक्षी होता है। क्या होता है? अक्षी। अक्षी तत्सम शब्द है और आँख जो है आपका तद्भव है, ठीक। तो आप जानते हैं। चलिए बात करें अगले प्रश्न की। छठवां प्रश्न आपके सामने ये रहा।
छठवां प्रश्न है, क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा तत्सम है? तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा ऐसा शब्द है जो आपका क्या है, तत्सम है, ये आपको बताना है। कुंवारा, कूप, कुल्हाड़ी या काठ, इसमें से कौन सा शब्द है जो तत्सम है? तो आप देखिए कूप की बात करते हैं तो कूप जो होगा यहाँ पे आपका ऑप्शन क्या होगा, सही होगा, क्योंकि कूप जो है आपका तत्सम है। क्या है? तत्सम है। तो सर इसका तद्भव क्या होता है? तो देखिए कूप का जो तद्भव तद्भव होता है वो होता है, आपको भली भांति पता है, कुआं। क्या? कूप का जो तद्भव होता है कुआं होता है, और कूप तत्सम शब्द है, इसका मतलब कि ऑप्शन नंबर बी आपका क्या होगा, राइट आंसर होगा। लेकिन बात करते हैं कुआरा, तो कुआरा पे चंद्रबिंदु लग गया तो सीधा ऐसे क्या होता है भाई साहब, तो ये तद्भव होता है। क्या होता है? तद्भव होता है। कुल्हाड़ी भी तद्भव है और काठ भी क्या है आपका तद्भव ही है, ठीक है। लेकिन सर काठ तद्भव है कैसे, इसका तत्सम बताइए। तो इसका जो तत्सम होता है वो काष्ठ होता है। कौन सा होता है? काष्ठ होता है इसका तत्सम। और भी बात करें कुआरा, तो कुआरा का बात करते हैं तो कुमार होता है, इसका जो तद्भव होता है क्या होता है, कुमार होता है। कुल्हाड़ी की बात करें तो कुल्हाड़ी का क्या होता है, कुल्हाड़ा होता है, कुल्हड़ा होता है। क्या होता है? कुल्हड़ा होता है। तो कुल्हाड़ा होता है इसका, किसका? तो सर कुल्हाड़ी का जो तद्भव होता है वह तत्सम होता है वो कुल्हाड़ा होता है, और इसी का तद्भव क्या है, कुल्हाड़ी है। यानी कि ऑप्शन नंबर आपका इसमें कौन सा था, बी। बात करें अगले प्रश्न की, और सातवां प्रश्न आपके सामने ये रहा, क्या कर रहा है कि किस क्रम में तद्भव शब्द है? तो इसे बताना है तद्भव क्या उल्लू है, ओष्ठ है, मृतिका है या वानर है। तो देखिए उल्लू जो है ये आपका तद्भव है। क्या है ये आपका तद्भव है, यानी कि ऑप्शन नंबर यही क्या होगा, सही होगा। तो उल्लू का सर तत्सम क्या होता है? तो उल्लू का जो तत्सम होता है वो होता है उलूक। क्या होता है? वो होता है आपका उलूक, वो तत्सम शब्द है। कौन सा है? उलूक आपका तत्सम शब्द है, ठीक। और बात करें ऑप्शन का तो ओष्ठ, ओष्ठ माने जानते हैं आप ओठ होता है, या आप इसको कह सकते हैं होठ भी कह सकते हैं, होठ भी कह सकते हैं। इसका जो ओष्ठ है आपका तत्सम शब्द है और इसका तद्भव ओठ या होठ होता है। मृतिका, अब मृतिका का तत्सम शब्द है सर, लेकिन इसका तद्भव क्या होगा? तो मिट्टी। मृतिका का मतलब क्या होता है सर? मिट्टी होता है, तो इसका जो तद्भव होगा मिट्टी होगा। और बानर, बानर देखिए सबसे महत्वपूर्ण यहाँ पे हम लोग गलती करते हैं, तो बानर आपका तत्सम शब्द है, ये क्या है? तत्सम शब्द है। लेकिन बात करते हैं अगर इसका तद्भव की, किसका, इसका अगर तद्भव बात किया जाए तो तद्भव इसका बानर होता है। क्या होता है? बानर होता है, वानर नहीं, ठीक है, वानर होता है। तो इसका तद्भव जो होता है वानर होता है, याद रखेंगे, काफ़ी पूछा जाने वाला प्रश्न है। चलिए बात करें अगले प्रश्न की, और सातवां और आठवां प्रश्न आपके सामने ये रहा, और ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आपके सामने आ गया। क्या कह रहा है, किस क्रम में सभी तत्सम शब्द हैं? क्या ज्योति जीभ जेठ, चकवा चंद्र चूर्ण, काठ, कार्तिका, कृष्ण, यति, यव और यज्ञ। तो देखिए इसमें अगर आप देखेंगे तो आपका जो है वो कौन सा होगा, तो ऑप्शन आपका डी नंबर सही होगा। अब कैसे सही होगा, अब इनकी व्याख्या भी तो करना होगा हमें। देखिए जो ज्योति होता है, ज्योति तत्सम शब्द है, लेकिन इसका अगर तद्भव बात किया जाए तो दीपक होता है। जीभ, जीभ आप जानते हैं जिह्वा तत्सम है और जीभ जो है आपका तद्भव है, और तत्सम चाहिए तो ये तद्भव होने के कारण ये नहीं होगा। जेठ, तो यहाँ पे अगर आप जेठ को देखते हैं तो जेठ जो होता है तद्भव होता है, और इसका, इसका अगर बात करें तत्सम तो ये ज्येष्ठ होता है। क्या होता है? ज्येष्ठ होता है, ठीक। तो याद रखेंगे इसको ऐसे करके। उसके बाद से ऑप्शन नंबर बी की बात करें तो चकवा, चकवा जो है आपका वो तद्भव शब्द है और इसका तत्सम जो होता है चक्रवात होता है। क्या होता है? चक्रवाक, चक्रवाक होता है। क्या होता है? चक्रवाक होता है। चंद्र, चंद्र जो है आपका तद्भव है और इसका तत्सम क्या होता है सर? तो इसका तत्सम होता है आप जानते हैं चांद होता है। क्या? चांद जैसे मुखड़ा लेके चलो ना बाजार में, ठीक है ना। हाँ चंद्र। उसके बाद से चूर्ण, तो चूर्ण की बात करते हैं तो ये तद्भव है आपका, इसका तत्सम जो होता है क्या होता है? चूर्ण होता है, ठीक। उसके बाद से काठ, तो काठ की बात करते हैं तो काष्ठ अभी पीछे पीछे बताया था आपका कि ये तद्भव शब्द है, काठ जो है तद्भव है और इसका काष्ठ जो है वो आपका तत्सम शब्द है, ठीक। उसके बाद से कार्तिका, तो सर कार्तिका आपका जो है वो तद्भव शब्द है और इसका तत्सम जो होता है वो होता है कार्तिक। क्या होता है? तो वो होता है सर कार्तिक, कार्तिक का मतलब कार्तिका। उसके बाद से बात करें कृष्ण, तो कृष्ण आप जानते ही हैं कि ये तत्सम शब्द है और इसका तद्भव जो होता है वो कान्हा होता है। क्या होता है? कान्हा होता है। तो कान्हा जो है इसका तद्भव है। और इसके बाद से बात करें तो यति, यव और यज्ञ, ये तीनों तत्सम शब्द हैं, बाकी सभी नहीं है इसमें, ठीक है ना। तो यति, यति का क्या होता है सर तद्भव? तो यति का जति होता है। यति का तद्भव बात करें तो जति होता है। यव का क्या होता है? तो यव का सर इसका तद्भव जो होता है जव होता है। और उसके बाद से बात करते हैं यज्ञ, और यज्ञ का आप जानते ही हैं कि यज्ञ होता है, ये तत्सम ही शब्द है। तो इसका मतलब है कि ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर होगा। इसमें सभी क्या है? तत्सम शब्द आपके दिए गए हैं। अब बात करें अगले प्रश्न की, और अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा नौवां प्रश्न कि किस क्रम में तत्सम रूप नहीं है। कौन सा क्रम है जो तत्सम रूप नहीं है? इसका मतलब कि सर इसमें हमें बताना है तद्भव। क्या बताना है? तद्भव बताना है, ध्यान रखिएगा। मरकटी, समश्रु, रिच या लवंग, इसमें से आपका कौन सा सही होगा? तो देखिए इसमें अगर बात करते हैं तो रिच जो है आपका तत्सम शब्द है। रिच क्या है यहाँ पे? तत्सम शब्द है। तो यहाँ पे तो देखेंगे कि जो हमारा लवंग है वो आपका क्या है? तो सर यहाँ पे जो है अगर हम बात करें, ठीक, अगर हम बात करें तो मरकटी, यहाँ पे बात करते हैं अगर मरकटी की, तो मरकटी का जो तद्भव होता है, ये तो तत्सम रूप है आपका, कौन सा है? तत्सम रूप है। इसका जो होता है आपका तद्भव वो होता है मरक मकड़ी। क्या होता है इसका तद्भव जो होता है वो होता है मकड़ी होता है, यानी कि ये तत्सम है, ये नहीं हो सकता। समश्रु, अब समश्रु जो है यहाँ पे देख रहे हैं तो समश्रु का जो ये भी तत्समय शब्द है और इसका जो तद्भव होता है वो मूछ होता है। कौन सा होता है? तो मूछ इसका तद्भव रूप है। रिच की बात करें तो रिच जो है आपका तत्सम शब्द है और इसका जो होता है तद्भव वो होता है रिक्ष, री कछा होता है, ठीक है, रिक्ष होता है। लेकिन लवंग, लवंग जो है आपका तद्भव है। क्या है ये? तद्भव होता है। तो ध्यान रखिए ऑप्शन नंबर आपका डी क्या होगा, राइट आंसर होगा। तो सर लवंग का जो तत्सम होगा वो क्या होगा? तो लौंग का तत्सम लौंग होगा। क्या होगा? लौंग होगा, ये आपका होगा तत्सम इसका, ठीक है। और ये तद्भव है और यही पूछा था कि कौन सा तत्सम रूप नहीं है, तो ये तत्सम रूप नहीं है, ये तद्भव रूप है, ठीक है ना। हाँ, तो ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब बात करें अगले प्रश्न की, और अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, क्या कर रहा है कि बारात का तत्सम रूप है, तो बारात का तत्सम, बारात का तत्सम रूप कौन सा होगा? बरात होता है, बारात होता है, या फिर आपका जो है बरात होता है, या वर यात्रा होता है। तो ध्यान रखिए आप काफ़ी कंफ्यूज होते हैं लड़के इसमें कि ये जो बारात है वो बारात नहीं, वो बारात होता है। क्या होता है? बारात होता है। अरे भैया अगर ये आपने कह दिया ना तो ये पूरी पूरा गलती होता है, ये शब्द शुद्धि नहीं है, ये शब्द शुद्धि की दृष्टि से पूरा क्या है, गलत होता है। तो बारात तो कभी होता नहीं, वररात तो, तो ये होगा ही नहीं, ठीक है ना। हाँ, तो ध्यान रखिएगा जो आपका सही होगा वो कौन सा होगा, तो सर ऑप्शन नंबर डी आपका वर यात्रा होगा। क्या होगा? तो भाई साहब वर यात्रा होगा। आपको एक नई चीज़ याद रखिएगा, वर यात्रा होता है, बारात नहीं होता है, ठीक है ना। तो बारात नहीं होता है, बारात जहाँ लगाएंगे तो फिर गलत हो जाएगा। तो ध्यान रखिएगा इसका जो तत्सम रूप होता है वो क्या होता है, तो सर वो होता है आपका वर यात्रा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। तो मुझे आशा है कि ये चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो समझ में आई होगी तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दीजिएगा और एक घंटी आपको दिखेगी, इस घंटी को दबा दीजिएगा, ठीक है ना। हाँ, और शेयर वेयर कर दीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।